दीवानी व फौजदारी न्यायालय सावनेर की इमारत में 24 सितंबर 2022 को दीवानी न्यायालय वरिष्ठ स्तर सावनेर जिला nagpur का शुभारंभ माननीय न्यायमूर्ति सुनील बी के शुक्रे उच्च न्यायालय मुंबई nagpur खंडपीठ nagpur वरिष्ठ पालक न्यायमूर्ति nagpur इनके हस्ते उच्च न्यायालय मुंबई खंडपीठ व पालक न्यायमूर्ति माननीय वाल्मीकि मेंझेस प्रमुख जिला सत्र न्यायाधीश एस बी अग्रवाल दीवानी वरिष्ठ स्तर सावनेर न्यायाधीश माननीय पी पी नायगावकर और क्षेत्र के विधायक व महाराष्ट्र राज्य के पूर्व मंत्री सुनील केदार, सावनेर कलमेश्वर के सभी न्यायाधीश, सावनेर कलमेश्वर बार एसोसिएशन के पदाधिकारी, अधिवक्ता और मान्यवरों की प्रमुख उपस्थिति में संपन्न हुआ। उपस्थित मान्यवरों के हाथों दीप प्रज्वलन कर सावनेर शहर में दीवानी न्यायालय वरिष्ठ स्तर का विधिवत शुभारंभ किया गया। इस अवसर पर अपने प्रस्ताविक में सावनेर बार एसोसिएशन की अध्यक्षा एडवोकेट पल्लवी मुलमुले ने आयोजन में पधारे मान्यवरों का आभार व्यक्त करते हुए बताया कि सन 1921 में स्थापित सावनेर दीवानी एवं फौजदारी न्यायालय आज अपने स्वर्णिम शतकीय वर्ष में कार्यरत है और हमारे लिए यह गर्व का पल है कि 100 वर्ष बाद यहाँ वरिष्ठ स्तर का दीवानी न्यायालय का शुभारंभ हो रहा है, जिससे ग्रामीणों को काफी लाभ मिलेगा। वहीं क्षेत्र के विधायक और पूर्व मंत्री सुनील केदार ने अपने संबोधन में कहा कि मेरे कार्य क्षेत्र में पिछले कई वर्षों से वरिष्ठ स्तर के न्यायालय की मांग उठती रही और आज उसी वरिष्ठ स्तर के न्यायालय का शुभारंभ मैं अपनी आंखों से देख रहा हूं। इसके लिए प्रयत्न करने वाले सावनेर और कलमेश्वर बार एसोसिएशन के सभी पदाधिकारियों को अभिनंदन देते हुए पूर्व मंत्री केदार ने कहा कि सावनेर बार एसोसिएशन द्वारा दीवानी व फौजदारी न्यायालय सावनेर और वरिष्ठ स्तरीय न्यायालय हेतु सर्व सुविधा युक्त प्रशस्त इमारत की मांग की है, जिसके प्रयास जारी हैं। राज्य सरकार से इस विषय में पहल कर एक प्रशस्त इमारत का निर्माण जल्द कराने हेतु हर स्तर की मदद करने की बात इस अवसर पर कही। तो वहीं आयोजन के प्रमुख अतिथि न्यायमूर्ति सुनील बी शुक्रे और माननीय न्यायमूर्ति माननीय वाल्मीकि मेनेजेस ने अपने संबोधन में कहा कि देश की न्याय व्यवस्था को सुचारू रूप से आगे बढ़ाने और तय समय में न्याय दिलाना हमारी प्राथमिकता है, जिससे देश के नागरिकों में न्याय व्यवस्था के प्रति जागरूकता रहे। आयोजन का संचालन एडवोकेट शैलेश जैन ने तो आभार सावनेर तालुका बार एसोसिएशन के उपाध्यक्ष एडवोकेट चंद्रकांत पीसे ने माना। आयोजन के सफलतार्थ advocate Manoj Khangare, advocate Shrikant Pandey, advocate Bhojraj Sonkusare, advocate Sharma आदि ने परिश्रम लिया। सावनेर से INBCN NEWS के लिए संवाददाता किशोर ढूंढेले की रिपोर्ट।